आप मेरे सिर पर लटके इन बल्ब्स को देख रहे होंगे मैं जब भी बल्ब्स को देखता हूँ तो मुझे थॉमस अलवा एडिशन की याद आती है थॉमस अलवा एडिशन को जब वो छोटे थे तो उनकी स्कूल की टीचर ने उनको मंद बुद्धी कहा था और स्कूल से निकाल दिया था और थॉमस अलवा एडिशन के माता पिता को कहा था कि हमारी स्कूल में हम इसको नहीं पढ़ा सकते ये बहुत मंद बुद्धी है और आप इसको घर में पढ़ाईए थॉमस अलवा एडिसन की मा ने उनकी बात को मानने से इंकार कर दिया और उन्होंने बोला मेरा बच्चा मंद बुद्धे नहीं हो सकता मैं इसको घर में पढ़ाऊं और थॉमस अलवा एडिसन आज दुनिया के उन विज्ञानिकों में से जाने जाते हैं जिनके नाम से मैक्जिमम इन्वेंशन से दुनिया के टॉप टैन में से एक यदि तॉमस अलवा एडिसन की मा ये मान लेती की मेरा बच्चा मंद बुद्धी है तो पूरी जिन्दगी वो उसको मंद बुद्धी की तरह ट्रीट करती रहती और वो मंद बुद्धी मन जाता है साथियों इतिहास कौन रचता है इतिहास वो नहीं रचते जो लोगों की बात सुनके मान लेते कि मैं कमजोरूं मैं हीनूं मैं नहीं कर सकता मुझे नहीं आगा इतिहास वो नहीं रचते जो किसी दूसरे की राय के लिए अपने संकल्प छोड़ देते इतिहास वो नहीं रचते जो कोई दूसरा डिस्करेज करता है डिसार्टन करता है तो अपने टार्गेट छोड़ देते हैं इतिहास वो नहीं रचते जो कोई उनसे खराब वेवार करता है तो वो अपना अच्छा वेवार छोड़ देते हैं इतिहास वो नहीं रचते हैं जो जरा सा टॉर्चर पाके अपना टार्गेट छोड़ देते हैं इतिहास वो रचते हैं जो सहते हैं इतिहास वो रचते हैं जो खड़े होते हैं अभी अभी एक शांदार फिल्म आई दंगल आपने देखी होगी गीता बवीता महावीर सिंग फ वोगाट ने उनको सुभा सुभा उठाया उनके बाल कटवा दिये उनके खाने पीने पर रोक लगा दी सब कुछ कि यहां तक कि उनके बच्चों ने उनको दुश्मन समझ लिया और ऐसा ही कई बार होता है धेर सारे बच्चे अपने माबाप को दुश्मन समझ लेते हैं लेकिन एक दिन उनको समझ आया जब उनकी सहली कहती है कि तुम्हारे पिता तुमको संतान तो समझते हैं कम से कम इसलिए तुम्हारी फिक्र करते हैं साथियों महावीर सिंग फोगाट ने पहले इतिहास रचाए गीता वभीताने बाद में महावीर सिंग फोगाट ने वह बीज लगाया उनको सीचा बढ़ा किया सारी दुनिया के तिरसकार महावीर सिंग फोगाट ने का है साथियों आज आपका तिरसकार हो रहा है कहीं और आप यदि उसकी वज़े से हिम्मत हार के बैढ़ गए तो आप बड़े नहीं होंगे भरी गर्मियों में जिस सूरज का तिरसकार होता है सर्दियों में उसी सूरज का इंतजार होता है आज तिरसकार का मतलब आजीवन तिरसकार नहीं है इतिहास वो नहीं रचेगा जो लोगों की सुनेगा इतिहास वो नहीं रचेगा जो टार्गेट छोड़ेगा इतिहास वो नहीं रचेगा जो हीन भावना में चले जाएगा इतिहास वो नहीं रचेगा जो दूसरों को जिसके पास विलपावर नहीं है इतिहास सिर्वो रचेगा जो खड़ा होके लड़ रहा है क्योंकि जो लड़ रहा है वह गिरेगा फिर उठ खड़ा होगा जो लड़ रहा है वो हारेगा लेकिन फिर जीतेगा लेकिन जो लडाए नहीं वो तो जीता है नहीं वो तो हारा है नहीं क्योंकि वो कभी लडाए नहीं तो यदि थोड़ा वी तिहा सलसना है यदि थोड़ी वेलुबल जिंद इवलाटी कुछ भी हासिल करना है तो लड़िए लोगों की ना सुनिये लड़िए बढ़िये मगर करिये डरना सभाविक है किसी बड़े काम को करते वे डर लगता है. किसी संकलप को पूरा करते वे डर लगता है. किसी रहा पर चलते वे डर लगता है. दुनिया की बड़ी ऑनलाइन, अखबार की मालिक एरियाना हफिंगटन कहती है, मुझे बहुत डर लगता है. मैं डरती हूँ. बिकास फिर इस नॉर्मल बट मैं फिर भी करती हूँ क्योंकि उसको करना जरूरी है डरिये मगर करिये क्योंकि इतिहास डरने वालों को याद नहीं रखेगा इतिहास करने वालों को याद रखेगा सम्मान डरने वालों का नहीं होगा, सम्मान करने वालों का होगा करिये, कुछ करिये, यह जिन्दगी आपकी है कुछ ऐसा करिये, कि लोग आपको याद करें कुछ ऐसा करिये, कि आपको अपने जीने पर गर हो भले ही आपने किसी ने आपके कुछ भी लेवल लगाए हो आपके बारे में कितना ही हलका बोला हो जब थामस एलवा एडिसन इस बल्व का विश्कारक मंद बुद्धी कहलाने के बाद इतिहास रज सकता है और हर टेक्स्ट बुक हर बच्चा बच्चा उसका नाम जान सकता है तो फिर आपका भी जान सकता है शुक्रिया धन्यवाद थैंक यूज